Hello student, welcome to our YouTube channel. तो आज हम चैप्टर टू का क्वेश्चन आंसर करने जा रहे हैं, जिसका MCQ टाइप है और आपके बुक से ही लिया गया है। और आई होप सो कि ये हिंदी में है तो ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगा, और जो इंग्लिश मीडियम के बच्चे हैं वो भी आसानी से देख के कर सकते हैं, थोड़ा सा सोचेंगे तो ठीक है। यदि नहीं कर पाएंगे तो कोई बात नहीं, मैं नेक्स्ट वीडियो में कोशिश करूँगी, ठीक है, इसको और ज़्यादा अच्छा से एक्सप्लेन करने की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सही उत्तर के सामने सही का निशान लगाए, तो वो है वह कार्बोहाइड्रेट जिसमें एल्डिहाइड होता है उसे कहा जाता है, राइट आंसर होगा एल्डोज, ठीक है, राइट आंसर होगा एल्डोज। उसके बाद यहाँ कीटीजेज लिखा है, कीटोज होगा, कीटोज का उदाहरण होता है फ्रुक्टोज, ठीक है। उसके बाद दालों में क्या पाया जाता है, प्रथम द्वितीय श्रेणी का प्रोटीन या फिर हार्मोन या फिर एंजाइम। एक्चुअली एक्चुअल में दालों यदि संपूर्ण दालों को मिला के हम बनाते हैं तो हम उसको प्रथम श्रेणी का कह सकते हैं। यदि सिर्फ एक दाल मिलाया जाए तो द्वितीय श्रेणी के प्रोटीन में आ, आ सकता है। सिर्फ सोयाबीन को छोड़कर बाकी सब द्वितीय श्रेणी के प्रोटीन पादप वाले आते हैं, यानी प्लांट्स वाले आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम ये दालों लिखा गया है तो हम ये इसको प्रथम श्रेणी का प्रोटीन कर सकते हैं। किसी लिपिड की प्रकृति निर्भर करती है उसके वसीय अम्ल पर, ठीक है। न्यूक्लिक अम्ल की इकाई क्या हो सकती है, न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड, ठीक है। और जटिल अस्थायी ऊतक होता है जाइलम, ठीक है, जटिल अस्थायी ऊतक होता है जाइलम। उसके बाद फ्लोएम का मृत अवयव क्या है, तंतु, ठीक है, जिसको फाइबर कहा जाता है। तो पौधों के कोमल भागों में पाया जाता है, पौधों के कोमल भागों में क्या पाया जाता है, पौधों के कोमल भागों में पाया जाता है मृदु ऊतक, ठीक है। सबसे बड़ी पाचक ग्रंथि कौन सी होती है, तो यकृत, जिसको लिवर भी कहा जाता है। और अंडाशय को अंडा उत्पन्न करने के लिए जो उत्तेजक हार्मोन्स होते हैं, यहाँ प्रोगेस्ट्रॉन लिखा है लेकिन रियल स्पेलिंग होगा प्रोजेस्ट्रॉन जिसको कहा जाता है, ठीक है। तो राइट आंसर ये हो गया। अब नेक्स्ट फिर हम लोग दूसरे वाले पार्ट में मिलते हैं जो इलेवन ट्वेल्व क्वेश्चन है, उसमें भी देखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कोशिकांग जो प्रोटीन संश्लेषित करता है, तो राइट आंसर होगा हमारे पास, राइट आंसर होगा राइबोसोम, ठीक है। सेंट्रोसोम पाया जाता है प्राणी कोशिका में। और प्राणी शरीर के सभी अंगों के कार्यों का नियंत्रण एवं नियमन कौन सा करता है, तो वो है मस्तिष्क। आत्मघाती थैली कहा जाता है लाइसोसोम को, और कोशिका का मस्तिष्क कहा जाता है रीढ़ रज्जु को। कोशिका का ऊर्जा गृह कहा जाता है, ऊर्जा गृह जिसको कहते हैं, ऊर्जा घर कहा जाता है माइटोकॉन्ड्रिया को। और प्रकाश संश्लेषण में सहायक कोशिका अंग है हरित लवक, ठीक है। और जिस जिस ऊतक सॉरी जिस ऊतक की कोशिकाएं लगातार विभाजित होती रहती है उसको हम लोग कहते हैं प्रविभाजी ऊतक। समान आकार एवं उत्पत्ति की कोशिकाओं को समूह को कहते हैं ऊतक। और रक्त क्या है, एक प्रकार का रक्त तरल संयोजी ऊतक है, ठीक है। इस तरह से हमने ये टोटल क्वेश्चन का आंसर कर लिया। नेक्स्ट हम लोग मिलेंगे और भी बहुत सारे वीडियोस के साथ, तब तक हमारे इस चैनल में बने रहिए और देखते रहिए। Thank you.